Hi friends, once again welcome back to my YouTube channel universe classes. तो कैसे आप सभी, I hope आप शानदार होंगे और आपकी तैयारी बिल्कुल शानदार तरीके से चल रही होगी। चलिए आज हमारा लेक्चर नंबर टू है जो कि होगा यूपी TGT/PGT के लिए भूगोल का वन लाइनर फॉर्मेट में। और इसमें हम लोग आज सेकंड लेक्चर देखेंगे जिसमें देखेंगे अक्षांश और देशांतर रेखाएं। उसके बाद हम लोग देखने वाले हैं कर्क रेखा से संबंधित जो भी वन लाइनर में बनते हैं। चलिए आज की शुरुआत करते हैं इस सेशन की। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए। इसमें बात करेंगे हम अक्षांशीय विस्तार। सबसे पहले देखेंगे अक्षांश और देशांतरीय रेखा क्या होता है और इसका विस्तार कैसे है। तो चलिए देख लेते हैं। भूपृष्ठ पर विषुवत रेखा यानी कि इक्वेटर उत्तर या दक्षिण दिशा में स्थित किसी भी बिंदु को, किसी भी बिंदु की पृथ्वी के केंद्र से मापी गई कोणीय दूरी को अक्षांश कहा जाता है। फिर से सुनिएगा, भूपृष्ठ पर विषुवत रेखा से उत्तर या दक्षिण यानी कि ये भूपृष्ठ है, ये विषुवत रेखा है, ये विषुवत रेखा यानी कि जीरो डिग्री अक्षांश है। इससे उत्तर, ये उत्तर हो गया, ऊपर नॉर्थ उत्तर होता है, नीचे साउथ होता है। उत्तर या दक्षिण, यही बोल रहा है, उत्तर या दक्षिण दिशा में स्थित किसी भी बिंदु को पृथ्वी के केंद्र से नापी गई कोणीय दूरी को अक्षांश कहा जाता है। ठीक है, अक्षांश रेखाएं वह काल्पनिक रेखाएं होती हैं जो पृथ्वी के चारों ओर पूर्व से पश्चिम दिशा में विषुवत रेखा के समांतर खींची जाती हैं। अक्षांश को अंशों, मिनटों एवं सेकंडों में दर्शाया जाता है। पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटने वाले जीरो डिग्री अक्षांश को भूमध्य रेखा कहते हैं। यानी कि जैसे जो पृथ्वी है इसको जो दो बराबर भागों में बांटा जाता है इसको जीरो डिग्री अक्षांश या फिर भूमध्य रेखा कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विषुवत वृत्त यानी भूमध्य रेखा के उत्तरी भाग को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित अक्षांश रेखाओं को उत्तरी अक्षांश रेखाएं तथा भूमध्य रेखा के दक्षिण में स्थित अक्षांश रेखाओं को दक्षिणी अक्षांश रेखाएं कहते हैं। अभी हम हम लोग डायग्राम देखेंगे। आइए देखते हैं डायग्राम इसका। देखिए ये अपना है, ये पूरी पृथ्वी है, ये मैं यहाँ बना रहा हूँ, ये पृथ्वी है और ये जीरो डिग्री अक्षांश या फिर इसी को भूमध्य रेखा बोलते हैं, जैसे कि यहाँ बनाया गया है। इसके उत्तर में यानी कि ऐसे उत्तर में जो खींचा जा रहा है वो क्या है अपना उत्तरी अक्षांश, और जो इस नॉर्थ में खींचा जाएगा इसको कहेंगे दक्षिणी अक्षांश, और इसको एक साइड के इसको उत्तरी गोलार्ध और इसको बोला जाएगा दक्षिणी गोलार्ध। वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, उत्तरी गोलार्ध, ये दक्षिणी गोलार्ध है और ये उत्तरी गोलार्ध है, और इस रेखा को बोलेंगे उत्तरी अक्षांश रेखा और इसको बोलेंगे दक्षिणी अक्षांश रेखा। ये रहा अक्षांश रेखा। अब बात कर लेते हैं देशांतर रेखा की। देशांतर रेखा किसे कहते हैं?
चलिए देख लेते हैं। यदि अक्षांश रेखाओं को एक डिग्री के अंतराल पर खींचा जाए तो उत्तरी गोलार्ध में नवासी अक्षांश रेखाएं, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है। तो यदि अक्षांश रेखाओं को एक डिग्री के अंतराल पर खींचा जाए तो उत्तरी गोलार्ध में नवासी अक्षांश रेखाएं तथा दक्षिणी गोलार्ध में नवासी अक्षांश रेखाएं होंगी। इस प्रकार विषुवत वृत्त को लेकर के अक्षांश रेखाओं की जो कुल संख्या कितनी होगी, नवासी और नवासी और प्लस एक, एक सौ उन्यासी हो जाएगी। और किन्हीं दो समांतर रेखाओं के मध्य की दूरी 111 किलोमीटर होती है। ये इंपॉर्टेंट है। और ये वाला, ये अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है, एक सौ नवासी, और दो समांतर अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी कितनी है, 111 किलोमीटर। ये भी दोनों पॉइंट एग्जाम में आपके बन सकता है और वनडे एग्जाम में पूछा भी गया है इस तरह का क्वेश्चन। भूपृष्ठ पर उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध को मिलाने वाली काल्पनिक जो रेखा होती है वो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। इसी को क्या बोलते हैं, इसी को प्रधान यामोत्तर रेखा यानी कि ग्रीनविच मीन टाइम कहा जाता है। यह रेखा लंदन के ग्रीनविच शहर से गुजरती है। प्रधान यामोत्तर रेखा को जीरो डिग्री देशांतर भी कहा जाता है, यानी कि जो प्रधान यामोत्तर रेखा होगी, अब ऐसे बात करें हम लोग देशांतर रेखा की, ये होगी जीरो डिग्री देशांतर रेखा या इसी को बोलते हैं प्रधान यामोत्तर रेखा। ठीक है, तो जीरो डिग्री देशांतर रेखा जीरो डिग्री देशांतर भी कहा जाता है। प्रधान यामोत्तर के पूर्व एवं पश्चिम में उत्तरी ध्रुव, ध्रुव उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिण में पूर्व और पश्चिम में उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को क्या बोला जाता है, आइए देख लेते हैं। मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को देशांतर रेखा कहते हैं। देशांतर रेखाएं समांतर नहीं होती हैं। देशांतर जो रेखा लेती हैं, पहली बात तो अक्षांश रेखा समांतर थी ऐसे ऐसे, लेकिन जो देशांतर रेखाएं होती हैं वो समांतर नहीं होती हैं। ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बढ़ने पर देशांतर रेखाओं के मध्य की दूरी बढ़ती जाती है। विषुवत रेखा पर देशांतर रेखाओं के बीच अधिकतम एक सौ ग्यारह दशमलव तीन तीन किलोमीटर की दूरी होती है। भारत पूर्णतया उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, आपको पता होना चाहिए। संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के मध्य में है। ये भी आपसे पूछा जाता है और पूछा गया है। इसकी मुख्य भूमि आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश और सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश एवं अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर और संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य में फैली हुई है। भारत की बात हो रही है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का विस्तार साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांशों के मध्य में है। ये पूछ सकता है कि उस उष्ण उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र का विस्तार कहाँ पे है, तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांशों के मध्य में है। ये देख लीजिए, ये देखिए, ये है अपना भूमध्य रेखा, ठीक है, और इसके बाद आता है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश है और ये है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश।
तो इसके जो मध्य की, इसके जो मध्य का जो स्थान है, जो विस्तार है, उसी को बोलते हैं उष्ण कटिबंध का क्षेत्र, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तर वाला है और ये दक्षिण वाला, इन दोनों के जो बीच का क्षेत्र है इसी को बोलते हैं उष्णकटिबंधी क्षेत्र या फिर उष्णकटिबंध क्षेत्र। आप आई होप आप समझ पाएंगे। अतः भारत के विस्तार उष्ण एवं उपोष्ण दोनों कटिबंधों में है। ज्ञातव्य है कि निम्न अक्षांश यानी जीरो डिग्री उच्च अक्षांश नब्बे डिग्री की ओर जाने पर दिन और रात अवधि में अंतर आता है। उत्तरी गोलार्ध में अक्षांश का प्रभाव दक्षिण से उत्तर की ओर दिन और रात की अवधि पर पड़ता है। अब बात करते हैं कर्क एवं मकर रेखा की, सॉरी भारत में कर्क रेखा की बात कर लेते हैं। देखिए विषुवत रेखा पर उत्तर में स्थित साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहा जाता है। कर्क रेखा भारत के लगभग मध्य से होकर गुजरती है और कर्क रेखा भारत के कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिनमें गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है। अब बात कर लेते हैं कि इसका क्रम क्या हो जाएगा। देखिए ये भारत है, थोड़ा सा बड़ा कर दूं, देखिए ये भारत है और ये जो साढ़े तेईस डिग्री रेखा है ये ऐसे खींची गई है, ये यही है कर्क रेखा, ठीक है। अब बात करते हैं इधर का हो जाएगा ऊपर का नॉर्थ, नीचे साउथ, इधर का ईस्ट, इधर का वेस्ट। अब बात करते हैं पश्चिम से पूर्व। यदि कभी भी क्वेश्चन में पूछ ले कि पश्चिम से पूर्व कर्क रेखा पर स्थित राज्य कौन कौन से, तो सबसे सबसे पहले क्या है, गुजरात है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, उसके बाद मिजोरम। कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। पश्चिम से पूर्व क्या है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये है पूर्व से पश्चिम से पूर्व, ठीक है। और यही चीज़ अगर पूछ ले कि पूर्व से पश्चिम, तो मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात, ये हो जाएगा पूर्व से पश्चिम। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूर्य के उत्तरायण यानी भूमध्य रेखा के उत्तर होने के बाद से ही पृथ्वी बाद से ही उत्तरी गोलार्ध में दिनों की अवधि बढ़ती जाती है। 21 जून को सूर्य उत्तरायण स्थिति में ये सर्वोच्च बिंदु पर होता है। जून माह में कर्क रेखा के ऊपर जाने पर दिनों की अवधि बढ़ने लगती है। तो ये रही कर्क रेखा से रिलेटेड। आपसे क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा कि कर्क रेखा पर कितने राज्य हैं, तो आठ राज्य हैं और आठ में से चार का नाम दे देगा या फिर तीन का नाम देगा, पूछेगा कि इनमें से कौन सा राज्य कर्क रेखा पर स्थित नहीं है, तो आपको फाइंड करके बता देना है। तो चलिए इस सेशन को आज यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको यह सेशन पसंद आएगा। सेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।